नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। दिल्ली में jamia milia इस्लामिया यूनिवर्सिटी के बाहर प्रदर्शन कर रहे छात्रों की ओर पिस्तौल तानने और गोली चलाने वाला युवक नाबालिग है या नहीं, इसे लेकर बहस छिड़ी हुई है। मैं बता दें आपको कि एएनआई ने हाल ही में एक मार्कशीट Twitter पर शेयर की, जिसे लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। इस मार्कशीट को ये कहकर शेयर किया गया कि ये जामिया में प्रदर्शनकारियों पर पिस्तौल तानने वाले की है। सोशल मीडिया पर इस मार्कशीट को कई लोग नकली बता रहे हैं और इसमें दी गई जानकारी पर सवाल उठा रहे हैं। लोग ये सवाल भी उठा रहे हैं कि जामिया में पिस्तौल तानने और गोली चलाने के कुछ ही घंटों में मार्कशीट शेयर करने के पीछे मकसद इस शख्स को नाबालिग साबित कर उसकी सजा कम करवाना तो नहीं है। मार्कशीट में स्कूल के कोड और पिस्तौल तानने वाले के नाबालिग होने जैसी जानकारियों को लेकर सोशल मीडिया पर कई तरह की चर्चाएं हो रही हैं। मार्कशीट के आधार पर यह कहा जा सकता है कि वो नाबालिग है। पता चला कि ये किशोर उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर जिले के एक स्कूल का छात्र है और यहीं से उसने 2018 में 10वीं की परीक्षा पास की थी। चूँकि ये छात्र नाबालिग है, इसलिए इसकी पहचान जाहिर न करने के मकसद से इससे जुड़े किसी भी व्यक्ति या स्कूल का नाम नहीं लिखा गया है। इसके मुताबिक उसकी उम्र अभी 17 साल 9 महीने है और वो नाबालिग है। सूत्रों के अनुसार वो एक साधारण परिवार से आता है। पिता एक छोटी सी दुकान चलाते हैं और मां नौकरी करती है। बताया गया कि उसका एक भाई भी इसी स्कूल में पढ़ता है। वो पढ़ाई में साधारण रहा है और कभी स्कूल में किसी तरह की अनुशासनहीनता करता हुआ नहीं देखा गया है। उनके मुताबिक किशोर 28 जनवरी को स्कूल आया था, लेकिन उनकी मां ने फोन कर दोनों भाइयों को घर वापस भेजने को कहा था, क्योंकि परिवार को किसी शादी में शरीक होने के लिए जाना था, जिसके बाद वो स्कूल से जल्दी निकल गया था। Twitter पर कई लोगों ने सवाल उठाया है कि मार्कशीट में जो स्कूल का कोड दिखाया गया है वो सीबीएसई की वेबसाइट पर दिखाए गए कोड से अलग है। बता दें कि jamia milia इस्लामिया यूनिवर्सिटी के बाहर 30 जनवरी को महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के मौके पर एक मार्च का आयोजन किया गया था, लेकिन प्रदर्शनकारियों के सामने ये लोग आज़ादी कहते हुए इस शख्स ने पिस्तौल तानी और गोली भी चलाई थी। इससे जामिया में पढ़ने वाला एक छात्र घायल भी हुआ था, जिसका इलाज दिल्ली के एम्स में चल रहा था। नाबालिग होने पर क्या होगा? भारत में जूने, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के मुताबिक 18 साल से कम उम्र के अभियुक्त को ज़्यादा से ज़्यादा 3 साल की सज़ा दी जा सकती है।
लेकिन जुवेनाइल जस्टिस एक्ट में संशोधन के मुताबिक 16 से 18 साल की उम्र के किशोर पर कोई जघन्य अपराध के मामले में केस दर्ज किया जाए तो जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड के विवेक के आधार पर उस पर भारतीय दंड संहिता के मुताबिक साधारण अदालत में केस चलाया जा सकता है। एक वरिष्ठ वकील का कहना है कि अगर जामिया में गोली मारने वाला किशोर बालिग होता तो उस पर अटेम्प्ट टू मर्डर धारा 307 के तहत केस चलाया जाता, जिसमें कम से कम 10 साल की सजा है। इस मामले में आजीवन कारावास की सजा भी हो सकती थी। लेकिन अगर वो नाबालिग है तो उसे ऑब्जर्वेशन होम में रखा जाना होता है। हालांकि दिल्ली पुलिस के ज्वाइंट पुलिस कमिश्नर देवेश श्रीवास्तव ने हाल ही में मीडिया को बताया था कि इस मामले में एफआईआर दर्ज कर ली गई है और jamia milia इस्लामिया में छात्रों पर गोली चलाने वाले शख्स के खिलाफ आईपीसी की धारा 307 यानी कि हत्या की कोशिश का आरोप लगाया गया है। वो बताती हैं कि भारत में कानून के मुताबिक नाबालिग किसी केस में स्पेशल होम में सजा काटने के बाद जब बाहर आता है तो उसका आपराधिक रिकॉर्ड नष्ट किया जाता है ताकि वो दोबारा अपने जीवन की शुरुआत कर सके। ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। बाकी तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मुझे यानी कि श्रुति तिवारी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।